और आज के ही दिन 27 तारीख है, 27 अक्टूबर है, आज के ही दिन आज से 2013 में प्रधानमंत्री के उम्मीदवार थे Narendra Modi और पटना में उनकी रैली थी। पटना की उस रैली में बम धमाके करके उनको मारने के प्रयास किए गए। आज 27 अक्टूबर को ही उन धमाके करने वालों के विरुद्ध फैसला आ चुका है। इसमें ना नौ लोगों को ब्लास्ट केस में जो है दोषी करार दिया गया है, जबकि एक बरी हुआ है। ये NIA की कोर्ट ने पटना के गांधी मैदान ब्लास्ट मामले में सुनवाई पूरी कर दी है। कोर्ट ने इसमें से 10 आरोपियों में से एक को बरी कर दिया, 9 को दोषी करार दिया है। इनमें से जो दोषी करार दिए गए हैं उनके नाम सुन लीजिए: इम्तियाज अंसारी, हैदर अली, नवाज अंसारी, मुजमुल्लाह, उमर सिद्दीकी, अजहर कुरैशी, अहमद हुसैन, फिरोज असलम, इफ्तिकार आलम। कोर्ट ने फक, फखरुद्दीन को रिहा किया है और इस केस में अब 1 नवंबर को सजा के बिंदुओं पर सुनवाई होगी। दोषी हो गए, अब सजा के बिंदुओं पर सुनवाई होगी। और आपको ध्यान हो गए कि गांधी मैदान में जबरदस्त धमाके हुए थे, जिसमें से सीरियल धमाकों में 6 लोगों की मौत हुई थी, 84 लोग घायल हुए थे और इस मामले का अनुसंधान NIA ने अगले दिन ही शुरू कर दिया था। और एक साल के अंदर 21 अगस्त 2014 को 11 अभियुक्तों के खिलाफ आरोप पत्र दाखिल कर दिया गया था। इसके बाद NIA की टीम ने इस मामले में हैदर अली, नुमान अंसारी, मोहम्मद मुजीबुल्लाह अंसारी, इम्तियाज आलम, अहमद हुसैन, फखरुद्दीन, मोहम्मद फिरोज असलम, इम्तियाज अंसारी, मोहम्मद इफ्तिकार आलम, अजहरुद्दीन कुरैशी, तौफीक अंसारी को गिरफ्तार किया था। दुनिया भारत में धमाके करने वाले कौन लोग हैं, अब छुपाने की जरूरत नहीं है। साफ बोलिए, नाम भी बोलिएगा तो लोग समझ जाएंगे। 9 को दोषी करार दिया जा चुका है। इस पूरे केस का डिटेल उस समय मैंने आपको साजिश की कहानी तथ्यों की जुबानी में दी थी कि कैसे पॉलिटिकली किलिंग करने का प्रयास किया गया था तब के गुजरात के मुख्यमंत्री Narendra Modi जी का, और वो साजिश की कहानी तथ्यों की जुबानी में मैंने आपको दी थी। आज वो परिणति है कि वो लोग दोषी करार हुए हैं और ये अच्छी बात है। अब उनको सजा दिया जाएगा 1 नवंबर को, एक उसमें बरी हुआ है। तो ये आज की बड़ी खबर है।